कन्या रासी वालों का आज का दिन यनी की 21 फरबड़ी 2021 का दिन कैसा बीतेगा लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 21 फरबड़ी 2021 के पंच्यांग के बारे में आज तिथी है नबमी नक्छत्र है रोहिनी पक्छ है सुकल पक्छ दिन है रबी बारे आज के दिन सुर्य उद्य का समय है छे बज के चौबन मिनट में सुर्य अस्त का समय है छे बज के पंदरह मिनट में रितू है वशंत आज का दिन काल है 11 घंटे 20 मिनट 34 सिकेंड का महिना है माघ आज के दिन सुभ समय सुरू होता है 12 बज के 20 मिनट पीम से 1 बज के 15 मिनट पीम तक असुभ काल सुरू होता है 4 बज के 40 मिनट पीम से 5 बज के 30 मिनट पीम तक राहु काल सुरू होता है 4 बज के 50 मिनट पीम से 6 बज के 15 मिनट पीम तक दिसा सूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका भाग्यसाली रंग एबं भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने वाला समय बिहतर इबं सांदार हो सके मित्रों यदि आप गाड़ी चलाते हैं तो आने वाले समय में गाड़ी चलाते समय आपको शबधानी बरतनी होगी क्योंकि आने वाले समय में ऐसी समभाब न है कि गाड़ी चलाते समय यदि आप कोई भी लापडबाही करते हैं तो आपको चोट चपेट लग सकती है मित्रों आने वाले समय में आपके खर्चों में बहुत जयादा बढ़ोतरी होगा लेकिन खर्चों में बढ़ोतरी के साथ में आपके आमदनी में भी बहुत जयादा बढ़ोतरी होगा जो कि आपके खर्च एबम आपके आमदनी को संतुलित कर देगा मित्रो आने वाले समय में यदि आप कोई भी सामाजिक उत्सब में भाग लेते हैं तो यह आपके लिए आपके सामाजिक छबी के लिए बहुत ज्यादा बिहतर इबं सांदार होगा आने वाले समय में यदि आप किसी भी सामाजिक उत्सब में भाग लेते हैं तो प्रभाब साली विक्तियों के संपर्क में आने का मौका आपको अबश्य मिलेगा मित्रों आने वाले समय में यदि आपके प्रेम संबंध आपके लभ लाइप की बात करें तो आने वाले समय में आपका प्रेम संबंध बहुत ज्यादा बिहतर इबं सांदार होगा मित्रों आप में से जो भी जयातक आने वाले समय में किसी नए काम की सुरूआत करना चाहते हैं तो आने वाले समय में किसी भी नए काम को सुरू करने से आपको बचना चाहिए क्योंकि आने वाले समय में आपके बेपार आपके बेबसाई के छित्र में आपके समय का साथ आपके समय का सपोर्ट आपको नहीं मिलेगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा तोटका भाग्यसाली रंग एबं भाग्यसाली अंक किया है मित्रों तोटका बहुत ही ज्यादा सामान्न है आने वाले समय में आपको गौ आस्रम में, गौ साला में अपनी छमता के अनुसार कुछ दान पुन्ने करना चाहिए यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज्यादा बिहतर एबम सांदार होगा मित्रो आने वाले समय में आपके लिए भाग्य साली अंक है छे यनी की सिक्स आपके लिए भाग्य साली रंग है नारंगी एबम सुनहरा तो यही था आपके आने वाले समय कारा सी फल तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में इस चैनल को आप सबस्क्राइब करदें इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट करदें इस वीडियो को आप हर जगह सेयर करदें धन्यवाद